हेलो क्लास 7 जैमा सरस्वती स्टुडेंट हमने अपनी एक्साइज 1.2 कर कंप्लेट कर ली है आज हमारा है मल्टिफिकेशन ओफ इंटीजर तो आई होब स्टुडेंट आपको यह सब को समझ में आ गया होगा ठीक है तो हमारा मल्टिफिकेशन ओफ इंटीजर के लिए कुछ अगर हम इस जैसे बुक में लिखा है उसको पढ़ेंगे तो काफी लेंदी है तो हम इन सॉट समझते हैं और डेटेल में समझते हैं तो स्टार्ट करते हैं हम क्या मल्टिफिकेशन ओफ इंटीजर के रूल तो मैंने यह रूल पहले से लिख ले आप भी इनको अपनी नोट तो B is equal to minus AB mean क्या है हमारा इसका देखो हमारे पास के एक positive integer का जब हम negative integer से multiply करते हैं तो हमारा क्या होता है या फिर हम क्या करते हैं एक same है अगर हमारा minus A पहले आजाए यानी A पहले meanis हो जाए फिर हमारा positive आख लेंगा कैसे देखो यहां पर हम figure 0 चैज़ाँपल लेते हैं A equal to 4 B equal to 2 तो देखो अगर हम क्या करेंगे A, A क्या है हमारा 4 into B, B क्या है 2 और उसके आगे क्या है, minus है तो का multiply करेंगे, तो क्या मिलेगा minus 8 मिलेगा, okay and same as, अगर ये plus हो ये positive हो, ये negative हो तब भी हमें ये ही मिलेगा, okay and next देखो, क्या है minus A into minus B is equal to A into B तो देखो, जब क्या होता है हम negative integers का आपस में क्या करते है, multiply करते है तो हमें क्या मिलता है, positive integer मिलता है, mean, हमारा minus क्या है, बुजाता है, कैसे देखो, अगर हम क्या करेंगे 4 multiply by minus 2 is equal to 8 यानि minus से minus हमारा cancel हो जाता है, okay and next is, क्या है, third हमारा है A cross B is equal to B cross A, means A cross B is equal to B cross A, means हम अगर A से B को multiply करें या B से A को multiply करें तो हमें same integer मिलेगा mean कैसे देखो, 4 into 2 is equal to 8, okay 2 into 4 is equal to 8 होता है ना 2 4 जा 8, 4 जा 8 तो same है, okay, next क्या है हमारा, देखो क्या है, हमारा A into 1 is equal to 1 into A is equal to A mean, देखो, अगर हम A हमारा A क्या है यहाँ पे 4 है, B हमारा 2 है तो हमारा, अगर हम 4 का multiply 1 से करें, तो हमें 4 ही मिलेगा, या 1 का multiply हम 4 से करें, तो भी हमें 4 ही मिलेगा, क्योंनी, 1 4 जा 4, 1 जा 4, okay ठीके, तो हमें ऐसे मिलेगा, यानि किसी भी इंटीजर का, अगर हम 1 से multiply करेंगे तो हमें वही इंटीजर मिलेगा and next क्या हैं हमारा, A cross B cross C is equal to A cross B A cross B cross C तो हमारा क्या है, मीं अगर हम अगर हम पहले क्या कर लेगे A into B का multiply करके, C से multiply करें तो बात वही है और A into B A का multiply हम B into C से पहले करके इसे करें, तो बात वही है कैसे, देखो माना C B क्या ले लेते हैं कि और बने माना हम क्या लेता है कि ब्लतन हों कि सी भी हमारा टू निक्षोध फर्स्थ क्या है हम पहले की जेकर छेटा भूर इन्टू-जार तीन पेसल फ्म तो इन्टू पहले फूर इन्टू तो इन्टू नौर अगया सिप्सिटइन हों गया ठीक है इस साइड में देखो यह वाला, क्या है A क्या है हमारा, 4 और B क्या हमारा, 2 into 2, तो क्या हो जाएगा, 2 into 2, 4 तो 4 यहां पर into भी है, तो यह क्या हो जाएगा, 4 फो जा, 16 तो means वो भी क्या हैगा, वैसी आएगा, same होगा and next देखो क्या है, A cross B plus C means अगर हम A का multiply, B plus C से कर रहे हैं, तो हमारा या हम A का, तो हमें क्या मिलेगा इसका, तो देखो क्या हमारे पास, B हमारे पास A, B, C यह है न, तो A first में हम से क्या कह रहा है, देखो यहां पर देखो, A हमारा 4 है, cross B plus C, तो B क्या है हमारा, 2 plus 2 2 plus 2, 2 है, तो हम यह क्या हो जाएगा हमारा, 4, 4 to J, कितना हो जाएगा हमारा, अब हम इसको अलग-अलग करता है, कैसे करेंगे, हमारा क्या जाएगा, A into B, तो हम A into B करेंगे, 4 to J, 8 plus 4 to J, 8 plus 8, तो हमारा क्या जाएगा, 8 plus 8 is equal to 16, same है, as हम इसको भी कह सकते हैं, कि यहां पर अगर 4 हो गया हमारा, 2 plus 2, 4 हो गया, 4 फो जाएगा, 16, तो हमारा सेम आएगा, और नेक्स्ट ऐसी क्या है हमारा, देखो, यह वाला है, क्या, ऐसी हमारा minus के लिए होता, अगर यह minus होता हमारा, तो यह जीरो हो जाता, होता ना, यह 0 हो जाता, तो 4, 0, 0, तो हमारा सेम ऐसी होता, अगर हम 4 to J क्या करते, 4 to J 8 minus 4 to J 8 is equal to 0, तो हमारे ऐसे इसके rules होता है, और नेक्स देखता है, हमारे आगे क्या क्या चीज़ा आती है, यह rules हमारे कुछ हैं जो हमने पढ़ लिए, तो आप जो मैंने पढ़ा है, उसका screenshot लेके, आप उसको पढ़ेंगे, अब देखते हैं, हम सीथे exercise में चलता है, क्योंकि मैंने इसके सारे rules आपको note करा दे, हाँ, इसमें कुछ examples हैं, यह कुछ examples हैं इसमें, तो इन examples को आप करिएगा, तो यह बहुत काफी simple हैं, का solution दिया है, तो आप इनको करिएगा, and the questions, तो आज हम, अभी हमारी start होती है, exercise 1.3, तो the first question is, तो हमारी exercise क्या है, 1.3, first question है हमारा, क्या, first question है, find each of the following products, तो हमें क्या करना product निकालना है इनके, तो क्या हमारा first 3 into minus 1, अब यहाँ पर किसी ने लिखा है पहले से, तो यह कैसे हुआ देखो, जब हम क्या करेंगे, 3, 3 come 1 से multiply करते हैं, तो क्या आता है, 3 बंग जा, 3, लेकिन इसमें क्या है, minus 1, minus में है ना, तो इसके आगे भी minus आ जाएगा, same है, हमारा second है, देखो, same, इसी का same है ना, तो इसको आप करिएगा, तो इसका अंसर तो पहले से किसी ने लिखे भी हैं यहाँ पर, और यह वाला देखो, हमारा b c है ना, यह c question है, हमारा क्या है, minus 21 into minus 30, तो यह है हमारा, तो देखो, क्या होता है हमारा, 21, 3 जा, 63 होता है हमारा, तो आप इसको multiply करिएगा पहले, ठीक है, 30 से, इसे multiply कीजिएगा, ठीक है, तो देखो, यहाँ पर minus और minus है, तो मैंने आप से जो पीछे rule बता है था, यहाँ पर देखो, हमने यह rule किया था ना, इससे पहले कौन सा वाला rule, minus minus cancel हो जाता है, यह वाला, second rule, तो हमारा वही था, तो यह क्या है, हमारा second rule से है, कौन सा, तो इसका minus cancel हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, इसमें 1, 0 है, तो 0, यानि इसका answer क्या होगा, यह होगा, ऐसी हमारा d, देखो, D में भी सेम वही है माइनस माइनस का एंसल वाला और देखो हमारा E देखते हैं E हमारा question क्या कह रहा है माइनस 15 इंटू 0 इंटू माइनस 18 तो क्या कह रहा है माइनस 50 इंटू 0 इंटू माइनस 18 तो जब हम माइनस 50 का 0 से करेंगे 15 0 जा 0 इंटू माइनस 18 तो 18 0 जा 0 यानि इसका हमारा आंसर क्या जाएगा 0 यानि किसी भी इंटीजर का हम 0 से मल्टिप्ला करते हैं तो हमें क्या मिलता है 0 तो सेम है जिसके बाखी कोश्चेन है जिनमें हमारे रूल्स यूज हो रहे हैं तो आप उनको करना ओके ठैंक्यू गैज और आगे हम कर पड़ेंगे और आप इनमें कोश्चेन करना ओके